नमस्कार एश्टेवी नियूज में आपका स्वागत सबसे पहले नजार आज की सुर्खियों पार रासान के तीन जवान हुए शहीद फर्ज की खातिर दीजान बर्फ बारी से हुआ हाथसा कॉंग्रेसी निता ने विवाहिता से किया दुशकर्म घर में घुसकर की हैवानियत पती के आने पर हुआ फरार भाई ने भाई को उतारा मौत के घाट अवे समन्द बने वज़ा और भारी मात्रा में विस्पोटक मिलने से मचा हडकम फ्लैट में पुलीस ने मारा छापा दबोचे दो संदिग्द और अब समचर विस्तार से राजसान के तीन जवान अपने फर्ज की खातिर कुर्बान हो गए यह जवान अलवर, जोंजनू और भरतपुर जिले के रहने वाले थे यह सैनिक ड्यूटी के दुरान जम्मू कश्मीर में हुई पर्फ बारी में दब गए थे जम्मू कश्मीर के कुपवाड़ा छेतर के माचिल सेक्टर में एलोसी पर पेट्रोलिंग गश्ट जारी थी इसी दुरान हिम्स्खलन में दबने से ड्यूटी पर तैनाथ 21 राजपोताना रेजिमेंट के तीन जवानों की मौत हो गई इनमें अलवर, जिले के कठुमर थानज छेतर के मैथना निवासी 28 वर्षे राजिंदर गुरजर भी शामिल थे सैनन द्वारा राजिंदर के घर उसकी मौत की सूचना दे गई राजिंदर की मौत की सूचना से परिवार जनो सही पूरे गाउं में शोप व्याप्त है जैसे जैसे यह खबर आसपस के गाउंओं और रिष्टेदारों में पहुंची लोग ट्रेक्टर ट्रोलियों और अन्यवानू से मृतक राजिंदर गुर्जर के गाउं मैथना पहुंचे चारो तरफ सद्रमी में आई महिलाओं की चीख पुकारमची थी पत्नी उश्पा जो मायके में थी खबर सुनते ही गाउं पहुंची उनके साथ आई अन्यम महिलाएं भी अपने आपको संभाल नहीं पा रही थी अलवर जिले की कटूमर इसीद मैथना गाउं में पिता के साथ जगराम पोस्वाल और मासा चमेली के साथ मरतक राजिंदर से ही दो भाई और एक बेहन पारवती है राजिंदर की शाधी 1216 में कुश्पस हुई थी और उनके अभी कोई संतान नहीं थी राजिंदर की मौस से मानो पूरे परिवार पर कहर तूट पड़ा हो वे सुदमा अभी भी अपने बेटे के इंतजार में बार बार चिलाते हुए विलाफ कर रही है उसे नहीं पता कि देश की सरद पर अपनी जिम्मेदारी निभाने वाला जामभाज अब कभी नहीं आएगा बड़े भाई विरंदर ने बताया कि किस तरह उसे सेना ने फोन पर बताया कि राजेंदर की मौत हो चुपी है जो बार बार एक ही बात बोल रहा है कि मेरा लाल मुझे छोड़ गया मैथना गाउं में लगबग 500 परिवार हैं और इस गाउं में लगबग 100 से ज़्यादा परिवार सेना से जुड़े हैं यानि हर तीसरे घर में कोई ना कोई फोज में भरती है लेकिन इस वाथ से ने सारे गाउं को हिला कर रख दिया है राजेंदर को फोज में ही नोकरी कर दी और देश सीवा का एक जज़बा उसमें था जब भी कही सेना में भरती होती और वह पहुंच जाता था इसके लिए उसने 21 बार प्रियास किये और अंत में उसे सफलता मिली और 2012 में उसे सेना में जाने का अवसर प्राप्त हुआ तो उसने इतना प्रियास किया था सब भरती देखने में मतलब 31 बरती में हुए सेना मगया था टेस्ट में मेडिकल में कई बार निकल तो आपने उसमें प्रियास नीच वड़ा उसको उसने लक्ष बना लिया था अगर मेरे को आर्मी में ही जा देश सेवाई करनी है उसका ये मेन लक्ष था 21 राजपुतना रेजिमेंट के कारेरत राजिंदर के डूटी जम्मू कश्मीर के कुपवाड़ा के माचिल सेक्टर में एलोसी पर पैट्रोलिंग गश्ट के दोरान थी जहां हिंस्खलन में दबने पर यह हाथसा हुआ इस दोरान चार सेनिक बरफ में दब गए थे और रेस्क्यू में निकलने के बाद उन में से तीम जवानों की मौत हो गए थी जिसमें तीनों राज़स्तान के थे जुझुलो जिले में मेहडा गुजरवास का रहने वाला कमलेश रावट भी कश्मीर के माच्छिल सेक्टर में सीमा के पास पहरा देते समय बर्ख बारी की चपिट में आ गया इसके चलते शहीद के गाउं में चूले भी नहीं जलाई गए साथी शादियों में जो मंगल गीत गाये जा रहे थे वह भी बंद हो गए शहीद कमलेश अपनी पुत्री की शादी अपरेल में करने वाला था उधर जमू कश्मीर के कुपुवाड़ा में भरतपुर जिले का जवान शहीद हो गया डीग थाना शेतर के गाउं अंजारे निवासी बलवीर सिंग 21 राजपुद रेजिमेंड में नायक थे और जमू कश्मीर के कुपुवाड़ा में तैना थे हिंस्खलंड के चलते हासा हो गया और उसमें बलवीर शहीद हो गए एसपी सुरेंदर सिंग कविया ने बताया कि शहीद बलवीर की पूरी सेने समान के साथ अंतिष्टि की जाएगी करोली जिले में एक विवाहिता के साथ कॉंग्रेस के बलॉक अध्यक्ष दौरा दुशकर्म करने का मामला सामने आया है मामला करोली जिले के सपोर्टरा थाना इलाके का है बाद में आरोपी पती के आने पर फरार हो गया पुलीस के मताबिक सपोर्टरा बलोक कॉंग्रेस अध्यक्ष और खेडला के पूर सरपंच हरकेश मिना के खिलाब 22 वर्षे विवाहिता ने दुशकर्म का मामला दर्च कराया है पीडी तक गराम पंचे दोलत पुरा के गाउं का लियान पुरा की रहने वाली है वर्षमान में वहे परिवार के साथ जोर मंडी में किराय के मकान पर रहती है शुकर्वार की रात को उसका पती सपोर्टरा के बजार में घरेलू काम से चला गया महिला घर पर अकेली थी और इसी दुरान खेड़ला निवासी आरोपी हरकेश मिनग घर पर आया और पती के बारे में पूछा पीडीता ने पती के घर पर नहीं होने की बात कही इस दोरान आरोपी ने पीडी तसे पीने के लिए पानी मंगा और वहे पानी लेने घर के अंदर चली गई उसी दोरान आरोपी उसके पीछे कमरे में आ गया और उसका मुह बन कर दुशकर्म को अंजाम दिया जैसे ही पती बजार से वापिस लोरतों मकान के अंदर कुंदी लगे हुई थी पती ने खिड़की से कमरे में देखते हुए आरोपी हरकेश को दुशकर्म करते हुए पाया तो शोर मचाया और कमरे की बाहर से कुंदी लगा दी लेकिन आरोपी कमरे का दर्वाजा तोड़ कर भाग छूटा पीडिता ने सपोर्टर कॉंगरिस ब्लोक द्रक्ष हरकेश मीना के खिलाब दुशकर्म का मामला धर्च कराया है पुलिस ने पीडिता का मेडिकल करवाया है वहीं पुलिस अब फरार आरोपी की तलाश कर मामले की जांच परताल में जुटी है बुन्दी जिले के गाउं में अवैस समंदो के शक्के करण भाई ने शनिवार को अपने ही छोटे भाई की कुलाडी से वार कर हत्या कर दी आरोपी ने अपनी पत्नी पर भी हमला कर उसे घायल कर दिया जिसके साथ उसे अपने भाई के अन्यत एक रिष्टे होने का शक्त था हत्या के बाद आरोपी खेतों में छिप गया जिसे पुलिस में गरफतार कर लिया बुली में तालेडा के भरता बावडी गाउं में उच्छव मेंना का परिवार रहता है आज सुबह घर से चीख पुकार के अवास तुनकर पड़ोसी पहुंचे तो वहां का द्रश्य देखकर सन रहे गे लोगों ने देखा की उच्छव का बेटा केलाश मेंना जमीन पर खून से लगपत था और वो अब चीख रहा था साथ ही केलाश की भावी घायल थी लोगों को देखकर यहां खड़ा उसका भाई गिर्राज मेंना भाग छुटा इसके बाद ग्रामिनों ने पुलिस को फोन किया पुलिस ने वहां पहुँचकर केलाश और महिला को बूंदी के अस्पतान में भरती कराया जहां से केलाश को कोटा रेफर कर दिया कोटा में लाज के दुरान केलाश ने दम तोड़ दिया वहीं पुलिस ने गिराज को पकड़ने के लिए टीम गठित की और उसे खेतों से पकड़ लिया शुरुआती जांच में पता चला है कि आरोपी की पतनी से भाई के अन्यतिक संबन थे बीती रात उसने दोनों को आपत्ती जनक हालत में देख लिया था इस पर वह आवेश में आगया और छोटे भाई पर कुलाडी से हमला कर दिया अलवर जिले में भिवाडी सितक्रश सोसाइटी के फ्लैट में भिवाडी पुलिस ने भारी मात्रा में विस्पोटक ब्रामत किया है इस प्लेट में कई राजों में विस्पोटक सप्लाई करने का कामजारी सा मोके से दो संदिग्द भी पकड़े गए है विस्पोटक की खेब में करीब 10,000 मीटर, कार्डिक्स, वायर 500 मीटर, डेटो नेटर और अन्य उपकरन प्रामत किये गए है डेएसपी से धांत शर्मा के नितर्थ में हुई रेट में पुलिस ने मोके से युव की यूती को भी हिरासत में लिया है आरोपी के पहचान अलवर निवासी साहरूम के रूप में हुई वही हर्यान के सोहना निवासी रफीक नाम का मुखे आरोपी अभी फरार चल रहा है चापे के दोरान एसपी पुषपेंदर सोलंकी से भारी पुलिस बल मोके पर रहा पुलिस से मिली जानकरी के नुसर फ्लेट सोहना निवासी रफीक ने किराय पर लिया हुआ था पुलिस ने जिस दोरान फ्लेट में रेड की वहाँ पर सहरुन नाम का युवा कोरे की यूती मुझूद थे दूसरा एक कमरा विस्पोटक से भरा हुआ था बताय जाता है कि मुझ्यारोपी, रफीक, विस्पोटक राष्तान के साथ हर्याना और अन्य परदेशों में भी सप्लाई करता था कृष्ट सोसाइटी के तीन फेज में करीब धाई हजार फ्लेट हैं इन में करीब दो हजार परिवार रहते हैं ऐसे में यदि कोई विस्पोट होता है तो हजारों लोगों की जान जा सकते थी गौरतलाबे की मिवाज शेतर में खनन का अवैध धंदा बड़े इस्तर पर किया जाता है बीते वर्ष भी करीब आधा दर्जन केसों में लोगों से विस्पोट टक बरामत किया गया था बरामत किया गया विस्पोट पहाडों को तोड़ने के लिए प्रयोग में किया जाता है लेकिन यदि विस्पोर्ट गलत हाथों में पढ़ जाए तो किसी आतंकवादी गती विध्यों में भी इस्तेमाल किया जा सकता है रास्तान में पांच साल पहले सौधी अरब गए एक यूवक की हत्या कर दे गई मुकेश को फैक्टरी में दूसरे काम पर लगा दिया गया जब भी मुकेश की परिजनों से दूर भाष पर बात कुती थी तो वह फैक्टरी में मालिक कपिल की और से परिशान करने की बात करता था मुकेश वापिस भारत आना चाहता था लेकिन पैसे नहीं दे जाने से वह स्वधेश नहीं लोड सका मुकेश की आखरी बाच्ची 30 जन्वरी की रात 10 बजे गाउं पिलोदा निवासी अपने साले श्यामलाज के साथ हुई थी तब उसने फैक्टरी मालिक से पैसो को लेकर जगड़ा होने की बात कही थी और कहा था कि अगले दिन वह मेरा हिसाब कर मुझे सुदेश भीज देगा लेकिन दूसरे दिन 31 जन्वरी के दोपहर एक बजे मुकेश के साथ मजदूरी करने वाले जैपूर निवासी गुमान सिंग का फोन आया उसने मुकेश के मरने की जानकारी दी मुकेश बैर्वा का पूरा परिवार गरीबी के चलते कारी गरी और बेलदारी पर आश्रित है मुकेश बैर्वा के परिवार में हत्या की सूचना मिलते ही कोहरा मच गया माबाप के अलावा उसकी पतनी साभी के साथ दो पुत्र और दो पुत्रिया भी है ऐसे में मुकेश के परीजनों ने हत्या का आरोप लगाते हुए मामले की जांच कराने के लिए विजेश मंतराले से गुहार की है बहरोड उफखंड के अनंत पुरा इस्तित महराना परताप रिजिनल ट्रेनिंग सेंटर में आज 43 वां दिक्षान समारों मनाया गया इस दोरान CISF के जवानों ने परेड के दोरान राश्ट द्वज को सलामे दी करकर में आरक्षा को द्वारा अलग अलग हैरत अंगेज करतबों की प्रस्तूतिया दे गई आरक्षा बुन्यादी प्रेश्रिक्षन दिक्षान करक्रम के दुरान पूरे CISF प्रांगन को अलग अलग रंगों से सजाए गया करक्रम के मुख्य अथिती CISF के अडिश्टनल डी जी में गणपती थे ट्रेनिंग में पास आउट हुए जवानों ने वफदार और इमानदर रहत हुए देश की सेवा के लिए हमेशा ततपर रहने की बात कही जवानों द्वारा यह भी दिखाया गया कि आतंक वादियों से घिरे वी आई पी को किस परकार CISF के जवान बचाकर सही सलामत ला सकते हैं इस मौके पर एडिशनल डीजी ने बताया कि जवानों को हर परकार की मुसीबत से निवटने के टिप्स ट्रेनिंग के दुरान दिये जाते हैं निर्मातर निर्दिशत संजलीला भंसाली की फिल्म पदमावत को लेकर अंदोलन करने वाले राजपूत संख्ठन अब आमने सामने हो गए हैं शिरी राश्टी राजपूत करणी सैना महराश्ट ने फिल्म पदमावत के खिलाप अंदोलन को वापिस ले लिया है इसके लेटर हेड पर जारी पत्र में कहा गया है कि राजपूत परती निधियों ने दो फरवरी को मुंबई में फिल्म देखी है इसमें चितोर की राणी पदमावती और राणा रतन सिंग सहीद राजपूत गोरव की छवी किसी भी तरह से धूमिल नहीं की जा रही माराज करणी सेना का यह है भी कहना है कि निर्माता निर्देशक ने फिल्म में राजपूती आन, बान और गोरव का पूरा ख्याल रखा है फिल्म पदमावत में राणी पदमावती को बहतर धंग से प्रसूत किया गया है दरसल इस संठा निराष्ट्य उपदर योगेंदर सिंग ने भी पदमावत फिल्म को राजपूतों का गोरव दर्शाने वाला बताया था भले ही इस एकाई ने मुंबई में फिल्म पदमावत के खिलाव अंदोलन वापिस लेने की घोशना कर दी हूँ महाराख से जारी हुआ है महाराख पदा दिगारी गुरूप का उसमें मैं आपको बता दूँ कि बंबई जो अत्यक्स है वह है मर्दन सिंग्जी राजप्यावास और उनकी पतनी का रात को कल ही दिहात हो गया और शाह साधिन से एस्वस्थी उनकी आत्मावत शांती ने भ अगर कोई है तो आप दोगों को कह रहा हूं कि इस नम का विजारी का अमारा आज भी जारी है हमारी अपात काली मिटिंग्स कशा भर्वरी मंगलवार को उलाई गई है उसमें हमारे जो संसन के और जो को यम्हें मैंतो गुरतलाभेकी पंजाब में भी राजपु समाज के परते निधियों ने फिल्म देखकर इसे पंजाब में रिलीज करने पर सहमती देदी है भारत और अश्टिले के बीच अंडर 19 विश्व कप के फाइनल मुकाबले को भारत ने आठ विकिट से जीत लिया शांदर सफलता के बाद BCCI ने जहां इनामों की बारिश कर दी वही राश्पती और परधान मंतरी ने भी टीम को बढ़ाई दी है इस मेंच में आश्टिले के कपतान जैसन सांगा ने टॉस जीत कर पहले बल्ले बाजी का फैसला किया भारतिय गैंद बाजों के दमदार परदशन के चलते आश्टिले की टीम पूरे 50 ओवर भी नहीं खेल पाई और 47 ओवर और दो गैंदों में ही 216 रन बना कर आउट हो गई 217 रन की चुनोती का पीछा करते हुए भारत ने 38 ओवर और 5 गैंदों में सिर्फ दो विकिट खोकर ही लक्षे को पार कर लिया फाइनल मुकाबले में मन्जोत कालरा ने शांदार शटक ठोका मन्जोत ने 102 गैंदों में आठ चोको और तीन दमदार शको की मदद से नाबाद 101 रन बनाए उधर BCCI ने ट्वीट कर जीत की बजाई देते हुए टीम के प्रते खिलाडी को 30-30 लाक रुपे इनाम के रूप में देने का फैसला किया है इतना ही नहीं टीम की जीत में एहम भूवी का निवाने वाले टीम के मुखे कोच राहूल दर्विड को 50 लाक और सपोर्ट श्टाप को 20-20 लाक रुपे देने की गोशना की गई है आयकर विभाग ने नोट बंदी के दुरान अपने अकाउंट में 15 लाक से ज़्यादा की रकम जमा कराने वाले करीब 2 लाक लोगों को नोटिस जारी किये है Central Board of Direct Taxes के चेर्में सुशिल चंद्रा के मुताबिक नोट बंदी के एलान के बाद कई लोगों के अकाउंट में 15 लाक से ज़्यादा की रकम जमा की गई लेकिन इस पर कोई रिटन फाइल नहीं की गई Department ने दिसंबर और जनवरी में ऐसे करीब 2 लाक अकाउंट होल्डर्स को नोटिस बेजा है चंद्रा ने बताया कि पिछले 3 महिने में टेक्स चोरी देर विच से टेक्स फाइल करने वाले और हेरा फेरी करने वाले करीब 3,000 लोगों पर केस दर्ज किया गया है इसके लावर डिजिटाइजिशन और के वो भड़ावा देने के लिए इंकम टेक्स डिपार्टमेंट ई-एसेस्मेंट पर फोकस कर रहा है इस साल इ-एसेस्मेंट को ट्राइल के तOR पर लगो किया गया है और पिछले 3 महिने में ही करीब 60,000 इ-एसेस्मेंट किये गये हैं ये असेस्मेंट के तहट कोई भी शक्स अपना टेक्स ओनलाइन फाइल कर सकता है जिससे उन्हें बार बार इंकम टेक्स ओफिस के चक्कर नहीं काटने पड़ेंगे। गोर तलाबे की आठ नुमबर दोजाज सोला को परधान मंतरी नरेंदर मोदी ने नोट बंदी का एलान किया था। इसके बाद पांस ओर एक अजार के नोट केरेंसी के चलन से बाहर हो गए थे। कॉंग्रेसी नेता ने विवाहिता से किया दुशकर्म घर में घुसकर की हैवानियत पती के आने पर हुआ फरार। स्पार्कल प्राइम इडिया नियूज में आज यतना ही दीजिये इजाज़त नमस्कार। स्पार्द की दबाएम इडिय हैं आक में अजाज़त नमस्कार। स्पार्कल प्राएम इडिय हैं अजाज़त आने अंजाज़त नमस्कार। कर दो